हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तू आज है फॉस्ट जैनुरी तो फॉस्ट जैनुरी के आपके जितने भी इंपरन्ट करन्ट रफेर होंगे वह सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको पता दो कि कल जो हमने 31 दिसंबर के करन्ट रफे हैं तो आप हमाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में इसके जो बैल आइकन का निशान है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे रेलो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और हमारे चैनल पर आपको डेली सुबह चार वजे करन्ट रफेर प्रवाइड करवा द क कारे वाहक मुख हिन्याधिष कौन बने हैं जो नाम था चागरी प्रवीर कुमार जो की हाली में आंदर प्रवाहक मुख हिन्याधिष के रूप में चुने गए इस कोस्टन का राइट ऑप्शन आपका दी और दूसर टेस्ट आपका हाली में किसे चैंपिन ऑफ चेंज प अब हम स्टार्ट करेंगे 1st January के करंटरफर्स और आज भी आप लोग वीडियो पूरा देखेगा क्योंकि आज भी लास्ट में आपको दो टेस्ट दिये जाएंगे जिसका अंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा तो अजकर सबसे पहला करंटरफर है बहुत ही पूर्ण आपके लिए CIC यानि की Central Information Commission में मुख्य सूचना आयुक्त किया गया और आपको यह भी पता होना चाहिए कि इनसे पहले CIC में मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे तो उनका नाम था राधा कृष्न माथुर अब कुछ इंप आते हैं आप लोग सुचना आयुक्त के रूप में काम कर रहे थे अभी ने मुख्य सूचना आयुक्त बना दिया गया है और सुचना आयुक्त किया गया है करें थे यह त्य चार यह डश हैं अब और में एक आयुक्त के रुवड़ें कुछ तीक कर रहे हैं यह UP जिए उृफिसर हैं। और CIC यानि कि Central Information Commission की स्थापना कब हुई थी यह आपके लिए इंपॉर्डन है तो इसकी स्थापना दो हजार पांच मुझी थी तो इतनी इंपॉर्ड वाते हैं आपको इस कोशन के अबाए में नोट करनी थी आज का हमार अगला कॉन्ट अफेर है मिरनाल सेन का हाली में इध मिरनाल सेन है यह 95 एर के थे 95 एर के एज मिन की देथ होई है और इनकी ज्यादा से ज्यादा फिल्में है वह बंगाली लैंग्विज में और जो मिरनाल सेन है यह इंडियन पीपल्स ठीयटर एस्सेशिएशन के सद्द्द से भी रह चुके हैं और इन्हें कौन-कौन से अव सब्सक्राइब करने के लिए इतनी इंपर्ण बाते आपको इनके बारे में नौट करने थी अगला करण फेर है हमारा और देखें यह जो बैंक है यह आपको पताना जी कहा पहर है तो यह बैंक केरल में है और इससे पहले भी केरल में चार शेडियूल बैंक थी अब इस बैंक को मिलाकर केरल में टोटल पांच शेडियूल बैंक हो जाएंगे उन चार शेडियूल बैंक के नाम बताती जो पहल कीजिए Reserve Bank of India इसकी स्थापना हो यह 1st April 1935 में और Reserve Bank of India का जो हैड़कर है वो मुंबई में है मुंबई जो कि महाराश्च्र की कैपिल है और इसकी जो गवर्न है उनका नाम है शक्तिकान दास जो कि 25 में गवर्न है जिनकी न्युक्ति हाली में हुई आप अगर उर्जित पतेल चोबिसमे गवर्न है तो पहले गवर्न है सबसे पहले तो वो थे औसमित अब ESAF स्मॉल फाइनस बैंक के बारे में नोट कीजिए इसकी स्थापना हुई है 17 मार्च 2017 में और इसका जो हैड़काडर है वो केरल के अंदर प्रभा रवेंदर नाथन और इसके जो एमड़ी और CEO है के पॉल थॉम्स और यहां पर सबसे इंपूर्ण बात आपको ESAF स्मॉल फाइनस बैंक के बारे में पता होना चाहिए देखिए इस बैंक की जो स्थापना है वो 2017 में हुई है यह मैं आपको बता है पर आर्बिय न Chinese AIF माइक्रोफानांस संस्थान था है 1992 में स्थापना हुई थी इस सथार्भा इससे 2016 में आर्बिय ने पर बैंक के रूपर काम करने के मलजूरी दी है यह आपको important नोट करना था अगरा करना फेर है हमारा बंगला देश के प्रधारमंत्री का चुनाव किसमे जीता है तो उ बंग्लडेश की फिर से ही प्रधान मंत्री भरें गी शेेक असीना जी पिछले-3 सालों से यह पैडलेश के प्रधान मंत्री का चुनाफ जीति आ रही हैं यहाँ पर बांग्लडेश के बादर्भाइश के भारे नहीं कि य्द्ल flats पुरुसकार से किसे सम्मानित किया जाएगा तो उनका नाम है अनिंदिता नियोगी अनाम यह जो अनिंदिता नियोगी अनाम है इन्हें हाली में राष्ट्री निरित्य शिरोमणी पुरुसकार से सम्मानित किया जाएगा और आपको यह पता जी कि नहीं क्यों दिया जाएग महिलाओं की राश्टरे मुख्यबाजी Championship के तीसे संसकन की शुरुअत कहाँ से हुका तो जो राश्टरे मुख्यबाजी Kingdom इसकी शुरुआफ हाली मीरो गयों करनाठक में अनदर में करनाठक के अंदर काथ् विजय नर्मेर नगर में चैंपेशिप करेंगर आपको पताँ चैंपिशिप किसके दारा नाइस की जारी तो यह चैंपिशिप Boxing Federation of India के दारा नाइस की जारी है और Boxing Federation of India के बार में भी नोट कीजिए इसकी स्थापने आपको पताँ चाहिए कब हुई है इसका जो headquarter है वो New Delhi में है और इसके जो अध्यक्ष है अब खेल की बात चल रही है तो खेल मन्ती का नाम भी तो आपको याद रखना होगा तो हमारे जो खेल मन्तिर उनका नाम राज्यवर्दन सिंग्राठो हों क्योंकि चैंपिशिप करनाटक में शुरू हुई है तो करनाटक के बार में नोट कीजिए यहां पर करनाटक करनाटक की केप्टल है ब्रैंगलोर चीफ मिनिस्टर है एच डी कुमार स्वामी गवर्णर है बज्जु भाई वाला लोग सभगी सीटे 28 राज्जी सभगी सीटे 12 विधास सभगी सीटे 224 फोक डाउंस है धोलू कुनिथा और नैशल पाक है नागर होले न दर्ज किया गया है तो उस राज्जी का नाम है तिलंगना हाली में तिलंगना का जो एक हॉस्पिटल है हॉस्पिटल का नाम बताती हूँ हॉस्पिटल का नाम है MNJ Institute of Oncology and Regional Cancer Center यह जो हॉस्पिटल है इसे हाली में गिनीज बुक ऑफ वर्ड रिकॉर्ड में शामिल किया ग अचीवमेंट मिलें इसे हॉस्पिटल को तो तिलंगना के बाई में नोट कीजिए यहां पर तिलंगना तिलंगना के अपल है है एदराबाद चीफ मिनिस्टर है कल्वकुंतला चंशेखर रोय गवर्ण है यानिकि राज्येपाल इसल नर्सिम्हा लोग सभाग सेटारा वि और प्रश्च्छी नाश्च्ट पाग है यानिकी राष्च्छ उद्यान वह है मुरुग्वानी नैश्ट पाग हमारा कोश्च अग्ला कोशन है आयसी इसी के द्वारा महिला क्रिकेट ओफद एयर का किताब किस ने जीता है तो उनका नाम है समरीती मंधाना देखिए जो सम वाद्ट से सम्मालित किया गया तो उनका लाम है जूलन गोस्वामी जिन्हें दोजाब शात में महिला क्रिक्ट ऑफ ierm वाद्ट सम्मालित किया गया था और समृति मन्थाना को इसी के साथ साथ वोमेन वन डे प्लियर ऑफ दा अवार्ड से भी सम्मानी थिया गया है और ICC ने हाली में इंग्लेंड की जो सोफी एकलेस्ट्रोन है उन्हें भी ICC Emerging Player of the Year अवार्ड से सम्मानी थिया है अब समरीती मन्थाना आपका अंसर है तो इनके बार में इंपॉर्डन नोट कीजिए कि जो समरीती मन्थाना है यह प्रेजन में बंडी बल्ले बाजो में ICC महिला रैंकिंग में चौथे स्थान पर है और T20 बल्ले बाजो के ICC महिला क्रिकेटर में यह स्थान पर है इतनी इंपॉर्ड बाते आपको इंपॉर्डन नोट करनी है ICC के बार में नोट कीजिए इसकी फुल फॉर्म आपके लिए इंपॉर्डन है फुल फॉर्म है है टेव रिचर्ड सन अगला कोशन है किस राज्य ने उज्वला सैनेटरी नापकेन पहल शुरू किया है तो इस राज्य ke counsel, Oresya necessarily के महिला के समय स्थेंभानुका पर नजर अंदब करते कुई और इस पहल qya होगा की महिलाओं को सस्ते में सैनेटरी पैड प्रोवाइड कर हमारे जो पेट्रोलियूम और प्राकिर्टी गैस मंत्री है जिनका नाम है धर्मेंदर प्रधार उन्होंने इस पहल को शुरू किया है और इस पहल के तहट ओयल मार्क्टिंग जो कंपनीज है उडिसा की महाँ पर सामान्य सेवा के द्रों में सो मैनिफ्यक्टर इनिट की स्थ चीफ मिनिश्टर है नवीन पतनाय कवर्न है प्रोफेसर गनेशी लाग लोग सभाग सेटे 21 राज्य सभाग सेटे 10 विधात सभाग सेटे 147 और जो फोग डासे यानि की लोग नरित वो है घूमराथ 6 और उडिसी नैशनल पाक है भीतर का निका नैशनल पाक है अगला कि यूपी के अंदर शिल्प और उत्पादों को बढ़ावा मेलेगा और इसी पहल से क्या होगा कि यूपी में जो मैनिफेक्ट्रिंग है किसी भी प्रोड़क्ट की उसको बढ़ावा देने के लिए नियूनी टेक्नोलोजिस को इंटोड्यूस किया जाएगा यूपी के व और फोग डांस है रासलीला नैशल पाख है दुद्वा नैशे पाख हमारा अगला कोशन है नॉर्मन गिंबेर का हाली में निधन हो गया आपको बताना है कि वह चारौशमी से किस से संबंदित थे तो नॉर्मन गिंबेर यह एक सिंगर थे मैं बता दू आपको कि यह अमेर कोंकों से ओवार्ड मेले से यह अंपार्टर है और यह बहुत ही जादा इंपार्ण कोशिन आपके लिए क्योंकि इनिह ओस्कर ओवार्ड से संबानित किया गया है और 1974 में इन ग्रैमी अवार्ड से भी संबानित किया गया और गिंदित फिर है अर्वली इन्डियAN श्टॉ तो इसे पुस्तक में भारतियों के प्रवासन यानि की माइग्रीशन के बारे में बताया है और जो पहली भारती थे सबसे पहले जो थे उन्हें आर्यान्स के नाम से जाना जाता है और जो पहले भारती थे वो लगभग 65 सो साल पहले यहां पर पहुंचे थे भारती इतनी पॉर्ण बात है आपको इस कोशन के बाए नोट करने हैं इंपॉर्डन है आपके लिए आपके 1st January 2019 के कुरंट फ्रस और जैसी स्टाडी में आप लोगो कहा गया थे कि लास्ट में दो टेस्ट दिये जाएंगे जाएंगे सबसे बला टेस्ट है कि भारत दिया मुखे मुखेबाजी कोश के रूट में किस ने शप्त ली है उनका नाम इन 4 अपने से बताना है बहुत इंपॉर्टन है दूसर टेस्ट है किस English क्रिकेटर को नायट हुड के सम्हान सब सम्मानित किया जाएगा उनका नाम इन 4 अप्श